हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसे पांच सेटिंग जिससे अगर आप मोबाइल से ट्रेडिंग करते हैं, मोबाइल पे चार्ट देखते हैं तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहला सेटिंग्स क्या है कि जब मैं पहली बार ट्रेडिंग व्यू यूज़ कर रहा था तो कुछ इस तरह का प्रॉब्लम्स मैं फेस कर रहा था, जिसका सेटिंग में यूट्यूब पे भी मैंने कई वीडियो सर्च किया बट नहीं मिला। तो सबसे पहले क्या हुआ था कि इस तरह का जैसे ही चार्ट पे मैं इस तरह से जूम इन कर रहा था तो डायरेक्ट जूम आउट हो जाता था, और फिर इस तरह से यहाँ पे भी स्क्रॉल करता था तो एक थोड़ा सा स्ट्रेच होके आता है तो वो नहीं आ रहा है। यहाँ पे करेंगे तो डायरेक्ट जूम हो रहा है, इस तरह से भी करेंगे तो डायरेक्ट यहाँ पे जूम आउट हो जा रहा है। चार्ट पे भी इस तरह से करेंगे तो डायरेक्ट जूम हो रहा है, और इस तरह से करेंगे तो डायरेक्ट जूम आउट हो रहा है। तो ये एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या हुआ था, तो यहाँ पे आप आएंगे तो इसके लिए यहाँ पे एक सेटिंग मिलता है जो आप इस तरह से चार्ट पे यहाँ पे जो स्ट्राइक प्राइस लिखा हुआ है, ये नंबर्स पैंतालीस हज़ार दो सौ, पैंतालीस हज़ार इस तरह लिखा हुआ, तो उस पर आपको इस तरह से फिंगर प्रेस करके रखना है तो कुछ सेटिंग निकल के आता है। तो ये वाला जो है यहाँ पे टिक लग गया था lock price to bar ratio, तो ये यहाँ पे अगर टिक हो जाएगा तो इस तरह का प्रॉब्लम आ जाता था। लेकिन पहले मुझे पता नहीं था, फिर मैंने अनइंस्टॉल वगैरह किया तब जाके सही हुआ। तो फिर यहाँ पे आपको अगर इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो अनइंस्टॉल नहीं करना है। तो सिंपल अब यहाँ मैं, मैंने हटा दिया, तो अब यहाँ पे देखिए स्मूथली इस तरह से यहाँ पे हो रहा है। अब मैं इस तरह से जूम इन कर रहा हूँ तो ये केवल चार्ट ही जूम हो रहा है, यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस नहीं हो रहा है। यहाँ पे करूँगा तो ये देखिए इस तरह से हो रहा है। तो अभी ये अच्छे से काम कर रहा है, तो यहाँ पे अच्छे से आप देख सकते हैं। तो फिर से अगर अगर आपको वो प्रॉब्लम आ जाता है तो यहाँ पे इस स्ट्राइक प्राइस पे आपको हाथ रखना है, फिंगर रखना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये वाला हो गया था लॉक प्राइस, अगर ये वाला यहाँ पे गलती से टिक हो जाता है तो इस तरह से ये देखिए अब यहाँ पे मैं कहीं पे भी जूम करूँगा तो डायरेक्टली जूम इन और जूम आउट होगा। तो ये प्रॉब्लम हो गया था। अब यहाँ पे दूसरा जो प्रॉब्लम्स था तो इसको पहले मैं हटा देता हूँ। दूसरा एक बार प्रॉब्लम क्या हुआ कि यहाँ पे फिर से क्लिक करता हूँ और यहाँ पे चार्ट ही उल्टा हो गया था। ये देखिए यहाँ पे चार्ट हो गया उल्टा। अब मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि इसको सीधा कैसे करना है। अब यहाँ पे देखेंगे तो ग्रीन ग्रीन कैंडल बनते हुए नीचे आ रहा है और रेड वाला सब ऊपर जा रहा है, जबकि रेड वाला नीचे जाता है, ग्रीन वाला ऊपर जाता है। तो यहाँ पे सारा उल्टा हो गया था। तो इसको भी सही करने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो आपको सिंपल फिंगर रखना है और ये वाला जो ऑप्शन है इन्वर्ट स्केल, उसको यहाँ पे अगर टिक होगा तो उसको आपको हटा देना है सिंपल। अब यहाँ पे देखिए आपका चार्ट जो है सीधा हो गया, ग्रीन ग्रीन ऊपर जा रहा है, ग्रीन ग्रीन ऊपर जा रहा है। तो इस तरह से अगर चार्ट अगर आपका उल्टा वगैरह हो जाता है तो यहाँ से आप ठीक कर सकते हैं। अब मेरा एक और प्रॉब्लम ये हुआ था कि यहाँ पे जो टाइमिंग है वो थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था। जैसे कि अभी देखिए यहाँ पे बारह बज रहा है तो यहाँ पे बारह पी एम आ रहा है, लेकिन यहाँ पे कुछ और ही आता था जो कि चौबीस घंटे वाला टाइम होता है वो आ जाता था। तो इसके लिए क्या करना है कि सिंपल यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे चले जाना है चार्ट सेटिंग पे।
जैसे चार्ट सेटिंग पे आप चले जाएंगे तो यहाँ पे आपको सिंपल सिंबल पे क्लिक करना है। सिंबल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए सिंबल लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा टाइम जोन। तो यहाँ पे आपको क्लिक करके ये कोलकाता वाला आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप कोई और यहाँ पर टाइम जोन सेलेक्ट होगा ऑटोमेटिकली तो आपका टाइम थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा। तो यहाँ पे कोलका-, कोलकाता वाला सेलेक्ट करना है और सिंपल आपको इस तरह से ओके कर देना है। तो आपका जो टाइम है वो आपका रियल टाइम रहेगा। जैसे कि अभी आप ग्यारह बज के अंठावन मिनट हो रहा है तो यहाँ पे लगभग जो है बारह पी एम पे चार्ट भी चल रहा है। तो अभी टाइम, टाइम बिल्कुल एक्यूरेट है। और यहाँ पे एक और मेरा प्रॉब्लम था कि यहाँ पे इस तरह का जो काउंटडाउन चल रहा है वो यहाँ पे नहीं मैं लेके आ पा रहा था। जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस तरह का यहाँ पे सेकंड घट रहा है, जितने मिनट का यहाँ पर टाइम फ्रेम लगा हुआ है ऑटोमेटिकली यहाँ पर टाइम कम होते जा रहा है। जैसे कि पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है तो यहाँ पे चार मिनट चालीस सेकेंड, चार मिनट उनचालीस सेकेंड, इस तरह से घटते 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 ये पूरा पाँच मिनट इस तरह से घटेगा। तो इसको लाने के लिए क्या करना है, सिंपल आपको यहीं पे प्रेस करके रखना है फिंगर से, तो ये वाला यहाँ पे आपका ओपन हो जाएगा। उसके बाद सिंपल यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा count down to bar close, तो इसको सिंपल यहाँ पे अनटिक रहेगा फर्स्ट टाइम में, तो इसको टिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे मैं अनटिक कर देता हूँ तो अभी देखिए कोई भी यहाँ पे काउंट डाउन नहीं चल रहा है। इसको मैं दोबारा से अनेबल कर देता हूँ तो ये देखिए यहाँ पे दोबारा से अनेबल हो गया। अब जो यहाँ पर टाइमिंग काउंटडाउन घटना शुरू हो गया। अब मैं आपको एक और सेटिंग बताता हूँ कि कभी क्या होता है कि हमें इस तरह का जब भी हम प्रेस करते हैं चार्ट के ऊपर तो हमें कोई लाइन ड्रॉ करना होता है परफेक्ट। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मुझे कोई लाइन ड्रॉ करना है तो यहाँ पे जो प्लस का आइकन दिख रहा है वो कभी कई, कई बार हमें मदद करता है। तो सिंपल इस प्लस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ सेटिंग्स आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि draw horizontal line by cell यहीं से कर सकते हैं। तो सिंपल कोई लाइन ड्रॉ करना है तो इस तरह से लाइन ड्रॉ हो जाएगा। बाय सेल भी करना है तो वो भी हो जाएगा, लेकिन इसके लिए आपको अपने ब्रोकर को कनेक्ट करके रखना पड़ेगा। तो अभी कोई भी ब्रोकर कनेक्ट नहीं है, इसीलिए यहाँ पे मैं बाय सेल करके आपको नहीं दिखा सकता। फिलहाल मैं इसका कभी-कभी यूज़ करता हूँ। तो इसको कैसे एनेबल करना है, सिंपल यहीं पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा प्लस बटन, इसको आपको ऑन कर देना है, मतलब यहाँ पे टिक कर देना है। अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो ये देखिए यहाँ पे इस तरह से मैं प्रेस करके रखूँगा तो कोई भी प्लस बटन यहाँ पे नहीं आ रहा है। अब अगर मुझे चार्ट से डायरेक्टली बाय सेल करना है तो नहीं कर पाऊँगा। इसके लिए सिंपल आपको ये वाला प्लस बटन को ऑन करना है। ये आपको जब आप कोई भी ब्रोकर में कनेक्ट करोगे तभी बाय सेल यहाँ पे होगा। अगले सेटिंग्स की बात करें तो थोड़ा सा चार्ट क्लीनिंग के ऊपर आते हैं, क्योंकि मोबाइल्स पे ट्रेडिंग करने के लिए सबसे जो यहाँ पे प्रॉब्लम्स होता है वो होता है स्पेस का। हमें छोटा सा स्पेस मिलता है, एक तो मोबाइल स्क्रीन का साइज ही इतना कम होता है पाँच सिक्स इंच, तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा स्पेस को क्लीनिंग मेंटेन करके रखना है। अब जैसे कि फर्स्ट टाइम आप जैसे ट्रेडिंग व्यू को इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पे बहुत सारा भर जाएगा। तो इन सबको आपको यहाँ पे क्लीन करके रखना है। उसके लिए सिंपल आपको क्या करना है कि चले जाना है चार्ट सेटिंग पे। अब चार्ट सेटिंग पे जैसे ही आएंगे तो सबसे पहला तो यहाँ पे आपको कुछ खास करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये सब भी वन है तो यहाँ पे आपको सिंपल बंद कर देना है इस तरह से। फिर स्टेटस लाइन पे चले जाना है। यहाँ पे देखिए open market status, title, logo, इस तरह जितना आप यहाँ पे हटाएंगे उतना यहाँ पे आपका काम करेगा। फिर यहाँ पे लोगो वगैरह आप रहने दीजिएगा सो that आपको पता चलेगा कि आप निफ्टी में हो या फिर बैंक निफ्टी में हो। बाकी जो यहाँ पे ओपन मार्केट स्टेटस इसको भी रहने देते हैं। ये O H L S C ये वाला आपको हटा देना है। इसको इस तरह से लगाएंगे तो यहाँ से आपको देखते जाएगा कि इससे इससे होता क्या है। टिक करेंगे, यहाँ पे हट गया, ये देखिए। फिर से इसको भी लगा देंगे तो और बढ़, बढ़ गया, इसको लगा देंगे और थोड़ा सा बढ़ जाएगा, इसको लगाएं और बढ़ जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे आपको देखते जाना है और हटाते जाना है सो that आपको पता चले कि यहाँ थोड़ा सा चार्ट जो है अच्छे से क्लियर हो। तो इस तरह से आपको कर कर के देख लेना है। मैंने इसी तरह से सारा जो है ऑप्शंस को हटा दिया और आप यहाँ पे मेरे सारे सेटिंग को भी देख सकते हैं इस तरह से। उसके बाद बैकग्राउंड वगैरह को कुछ छेड़छाड़ करने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं होता है। ट्रेडिंग में यहाँ पे आपको बाय सेल सिग्नल का जो ऑप्शंस आता है उसको आपको यहाँ से हटा देना है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे स्पेस ले लेता है। जैसे कि ये देखिए अभी मैंने हटा दिया तो यहाँ पे खाली लग रहा है, अभी मैं यहाँ पे टिक कर दूंगा तो ये देखिए कितना यहाँ पे आ गया। फिर ये सब यहाँ पे भी आपको हटा देना है, इंस्टेंट ऑर्डर प्लेस सब, क्योंकि इन सब का कोई भी ज़रूरत होता नहीं है। सीधे हम डीमैट अकाउंट से ट्रेड करते हैं तो वहाँ से वो सब हमें दिख जाता है। तो सिंपल ये सब आपको सेटिंग करके सिंपल सा रखना है सो that आपका चार्ट जो है थोड़ा सा क्लीन रहे। और आपको एक और मैं आपको सेटिंग बताता हूँ इंपॉर्टेंट, वो ये है कि आपको इस तरह का शॉर्टकट ऐड करके ज़रूर रखना है। क्यों रखना है? क्योंकि जब भी आपको कुछ भी अगर चार्ट पे एनालिसिस वगैरह करना है तो सो that आपको बार-बार यहाँ से ऑप्शन ढूंढने की ज़रूरत ना पड़े। जैसे कि मुझे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है तो इस तरह से मैं जाऊँगा, फिर से मैं ड्रॉ करूँगा, फिर से अगर मुझे कुछ ड्रॉ करना है, अगर मान लीजिए इस तरह से कुछ भी यहाँ पे अगर ड्रॉ करना है तो ऑप्शंस में जा जा के खोजना पड़ेगा। ये देखिए इस तरह से मैं अगर ड्रॉ करूँगा तो ये ऑप्शन में जाने के बाद मैं ढूंढ रहा हूँ, तो ये ढूंढने की ज़रूरत ना पड़े। जो जो इम्पोर्टेंट होता है वो देखिए यहाँ पे हमने ऐड करके रखा हुआ है। ये देखिए अगर मुझे कुछ भी यहाँ पे मार्किंग करना है तो सिंपल यहाँ से मैं उठाऊंगा, इस तरह से मार्क कर दूंगा। फिबोनाची लगाना है यहीं से उठाऊंगा, इस तरह से फिबोनाची लगा दूंगा। कुछ भी लिखना है स्क्रीन पे तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ। यहाँ से अगर कोई भी एरो वगैरह मार्क करना है तो इस तरह से मैं एरो मार्क कर सकता हूँ। तो ये मुझे जो मेरे अनुसार जो इम्पोर्टेंट है वो मैंने ऐड किया हुआ है, जो आपके अनुसार जो जो इम्पोर्टेंट होगा वो आप ऐड कर सकते हो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स था जो मैंने आपको सारे सेटिंग्स आज मैंने आपको बता दिए।